हेलो फ्रेंड्स, तुम्हारे लिए लेके आए हैं एक और वेब सीरीज का धमाकेदार review. लेकिन वेब सीरीज धमाकेदार है या नहीं इसके बारे में बात करेंगे थोड़ी देर बाद। पहले थोड़ी सी बात कर लेते हैं कुछ शानदार वेब सीरीज को लेके। कुछ वेब सीरीज ऐसी होती हैं कि जिनका कंटेंट इतना फेमस होता है, इतना लैंडमार्क कंटेंट होता है कि बहुत से फिर आगे फिल्म मेकर्स जो वेब सीरीज़ प्लान करते हैं या अपना कंटेंट प्लान करते हैं तो वो उसी वेब सीरीज़ को जहन में रख के अपना कंटेंट लिखते हैं और अपनी वेब सीरीज़ के कैरेक्टर्स डिज़ाइन करते हैं। मिर्ज़ापुर एक ऐसा वेब सीरीज़ है जिसको बहुत सारे डायरेक्टर्स ने अपने अंदाज में, मैं ये नहीं कहूँगा कि कॉपी करने की कोशिश की, उससे इंस्पायर हो के वैसा ही कंटेंट बनाने की कोशिश की। आज जिस वेब सीरीज़ का review हम आपके लिए करने जा रहे हैं उस वेब सीरीज़ को देख के भी मुझे पहले पहल यही ख्याल आया कि मैं मिर्ज़ापुर से इंस्पायर्ड कोई वेब सीरीज़ देख रहा हूँ जिसमें कोशिश ये की जा रही है कि मिर्ज़ापुर के कंटेंट से इंस्पिरेशन तो ली जाए, लेकिन कहीं ऐसी फील ना आए कि मिर्ज़ापुर को कॉपी किया गया है। जिस वेब सीरीज़ की आज हम बात कर रहे हैं उस वेब सीरीज़ का नाम है choona. और ये वेब सीरीज़ देखने के बाद शायद कहीं ना कहीं तुम्हें भी ये फीलिंग आएगी कि भैया हमको तो इस वेब सीरीज़ ने choona लगा दिया। वेब सीरीज़ की कास्ट बड़ी इंप्रेसिव है। Jimmy Shergill इस वेब सीरीज़ में पंकज त्रिपाठी का रोल प्ले करने की कोशिश करते हुए नजर आएंगे, जो कि कालीन भैया का रोल पंकज त्रिपाठी ने मिर्जापुर में प्ले किया था। Jimmy Shergill की पूरी कोशिश है कि किसी न किसी तरह उस रोल को दोबारा से रीइनैक्ट किया जाए या उससे कुछ इंस्पिरेशन ली जाए। अब इसमें Jimmy Shergill किस हद तक कामयाब हुए हैं ये तो आप लोग देख के ही फैसला करेंगे। वेब सीरीज की कहानी घूमती है शुक्ला जी नामी एक करप्ट पॉलिटिशियन के गिर्द, जो कि इनिशियली होते हैं गैंग लीडर और उसके बाद फिर वो माफिया गैंग से होते होते बन जाते हैं एक नामी गरामी पॉलिटिशियन, और उस नामी गरामी पॉलिटिशियन के अताब का शिकार बनते हैं बहुत सारे लोग। अब वेब सीरीज की कहानी एक नया ट्विस्ट लेती है उस वक्त जब तीन ऐसे लोग आपस में गठजोड़ बनाते हैं जिनको कहीं ना कहीं शुक्ला जी ने किसी ना किसी तरह चोट पहुंचाई होती है, नुकसान पहुंचाया होता है। तो ये तीन लोग किस तरह से अपना गठजोड़ बनाते हैं और ये कोशिश करते हैं कि किसी तरह से शुक्ला जी को नुकसान पहुंचाया जाए और जो बहुत सारा पैसा कहीं से आने वाला है उस पैसे को लेके कोई हाइस्ट प्लान की जाए और उस हाइस्ट के ज़रिए से शुक्ला जी को ऐसी चोट पहुंचाई जाए कि उन तीनों का सारा हिसाब किताब बराबर हो जाए। जनाब ये है मेन कहानी choona की। अब तुम कहोगे कि यार ये नाम choona जो है वो आप कह रहे हैं कि choona देखने वालों को choona लग गया, तो भैया मैंने ये इसलिए कहा क्योंकि वेब सीरीज़ जब शुरू होती है तो तुम्हें बड़ी प्रॉमिसिंग सी फील आती है और तुम्हें जाहिर सी बात है वेब सीरीज़ की कास्ट भी इतनी बड़ी है, Jimmy Shergill साहब इसमें इतना अच्छा रोल प्ले करने जा रहे हैं, तो तुम्हें ये फीलिंग आती है कि यार वेब सीरीज़ प्रॉमिसिंग तो लग रही है और इसमें कुछ अच्छा और मुख्तलिफ होगा। लेकिन जैसे जैसे एक के बाद एक एपिसोड आगे अनफोल्ड होते हैं तो तुम्हें ये फीलिंग आने लगती है कि यार ये वेब सीरीज़ हम पहले भी देख चुके हैं। वेब सीरीज़ में नई बात कुछ भी नहीं है। वेब सीरीज़ का कंटेंट कम व बेश वही है जो तुम इससे पहले भी कई बार काफ़ी वेब सीरीज़ में देख चुके हो। वही पॉलिटिशियन, वही माफिया, वही अंडरवर्ल्ड, वही बदमाशों का गठजोड़ और उसी तरीके से कहानी को इन चारों पांचों चीज़ों के इर्द गिर्द घुमाया गया है। जो बात मेरे लिए सबसे ज़्यादा हैरान कुन थी वो ये थी कि नेटफ्लिक्स जैसे ओटीटी प्लेटफॉर्म ने, जिसकी इतनी बड़ी क्रेडिबिलिटी है, इतना बड़ा नाम है, उसने आखिर इस वेब सीरीज़ के कंटेंट को पास कैसे कर दिया। कीपिंग इन माइंड कि इस वेब सीरीज़ से मिलता जुलता बहुत सारा कंटेंट दीगर ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पे ऑलरेडी मौजूद है और एग्जिस्ट करता है, तो मुझे बड़ी हैरानगी हुई कि नेटफ्लिक्स ने किस तरह इस वेब सीरीज़ को ग्रीन सिग्नल दे दिया। बहरहाल Hum Fankar की टीम इस वेब सीरीज़ को रेट करेगी 2 आउट ऑफ 5 स्टार्स, और ये 2 स्टार्स भी सिर्फ इस वजह से दिए जा रहे हैं क्योंकि Jimmy Shergill ने बहरहाल अपने तौर पे पूरी कोशिश की कि इस डूबते हुए कंटेंट को किसी तरह से उठाया जाए। अब अपनी इस कोशिश में वो किस हद तक कामयाब हुए ये तो आप लोग बेहतर बताओगे। मेरे हिसाब से तो अपनी इस कोशिश में वो किसी हद तक कामयाब हुए, किसी हद तक नहीं हुए। Anyways, 2 out of 5 stars for Choona, which is available on Netflix. आप इसको स्ट्रीम कर सकते हो, देख सकते हो, और देखने के बाद हमें ज़रूर बताना कि तुम्हें हमारा review कैसा लगा। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। कमेंट करके ज़रूर बताना कि तुम्हें हमारी वीडियोस कैसी लग रही हैं। मुझे कहते हैं ज़िया सिद्दीकी, आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में।